दोस्तों स्टेल्थ एयरक्राफ्टों को निर्माण करने के मामले में हो या फिर स्टेल्थ एयरक्राफ्टों के टेक्नोलॉजी के मामले में हो, इसमें फ़िलहाल अमेरिका ही दुनिया में सबसे आगे है। अमेरिका के पास दुनिया में सबसे पहले फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्ट भी आया और अमेरिका ही दुनिया के सबसे अधिक मात्रा में फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों को भी ऑपरेट करता है। फ़िलहाल अगर देखा जाए तो रशिया इस मामले में अमेरिका से दशकों पीछे है। पर अब रशिया की तरफ़ से अमेरिका के F-22 और F-35 जैसे एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए बड़े कदम को उठाया गया। आप सबको पता ही होगा कि रशिया अमेरिका के स्टेल्थ एयरक्राफ्टों को काउंटर करने के लिए जहाँ पे सुखोई 57 एयरक्राफ्टों का निर्माण किया है तो वहीं पे अब रशिया के द्वारा सुखोई एस यू चेकमेट का भी निर्माण किया जा रहा है। पर दोस्तों, बताया जा रहा है कि रशिया केवल मात्र स्टेल्थ एयरक्राफ्टों को ही निर्माण करके अमेरिका को चुनौती नहीं दे रहा है, बल्कि रशिया की तरफ़ से अमेरिका के स्टेल्थ एयरक्राफ्टों को मार गिराने के लिए stealth killer air to air मिसाइलों का भी निर्माण किया जा रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को रशिया की इसी stealth killer air to air missile के बारे में बताऊँगा और साथ में यही बताऊँगा कि कब तक ये मिसाइल बन के तैयार होगा और कैसे ये रशिया को अमेरिका के ऊपर बढ़ोतरी दे सकेगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, रशिया के एयरफोर्स के बेड़े को अगर देखा जाए तो यहाँ पे एकमात्र ऑपरेशनल स्टेल्थ फिफ्थ जनरेशन के fighter aircraft Sukhoi S U है और हाल ही में ही रशिया के state run news agency Tass के तरफ़ से एक रिपोर्ट में जानकारी दिया गया है कि जल्द ही रशिया के Sukhoi S U fifty seven fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए निर्माण किए जाने वाला नया स्टेल्थ किलर या फिर कहे तो anti stealth air to air missile अपना ट्रायल को संपूर्ण कर लेगा और बताया यह भी जा रहा है कि ये ट्रायल संभावित इस साल के अंत तक संपूर्ण हो जाए। दोस्तों, रशिया के Defense Minister Sergey Shoigu की तरफ़ से हाल ही में ही जानकारी दिया गया है कि रशिया के Tactical Missiles Corporation का हिस्सा कहे जाने वाले Vympel Design Bureau के तरफ़ से स्मॉल टू मीडियम रेंज के एक air-to-air missile के डिज़ाइन और डेवलपमेंट किया गया है। और दोस्तों, उनके तरफ़ से ही इस बात का जानकारी दिया गया है कि ये जो मिसाइल है, इसके ट्रायल को इस साल के अंत तक समाप्त कर लिया जाएगा। उनका ये भी कहना था कि इस मिसाइल का डिज़ाइन और development basically Sukhoi S U fighter एयरक्राफ्टों के लिए ही किया गया है और उनका ये भी कहना है कि फ़िलहाल डिज़ाइन ब्यूरो की तरफ़ से मिसाइलों के ट्रायल को समाप्त करने के साथ साथ इसके सीरियल प्रोडक्शन के लिए भी तैयारी किया जा रहा है। दोस्तों, ये जो नया मिसाइल है, इसे लेकर रशियन मीडिया का कहना है कि ये एयरक्राफ्टों के जो कॉम्बैट एफिशिएंसी है, उसे इंक्रीज करेगा। साथ ही साथ स्टैंड ऑफ़ सिचुएशन में एक्सटेंडेड रेंज तक टारगेटों को एंगेज करने का क्षमता देगा। इवन ये छोटे साइज़ के और स्टेल्थ टारगेटों को भी निशाना बनाने में समर्थ होगा। दोस्तों, मिसाइलों को डिज़ाइन किए जाने वाला संस्था मतलब Vympel रशिया के one of the top missile manufacturer है और इसके तरफ़ से अब तक रशिया के लिए कई तरीके के air-to-air मिसाइलों का डिज़ाइन और डेवलपमेंट किया जा चुका है, जिनमें R seventy seven, R seventy four, K seventy four, R seventy three जैसे मिसाइल शामिल है। पर दोस्तों, अगर सुखोई एस यू एयरक्राफ्टों में air-to-air मिसाइलों के इस्तेमाल के खबरों को अगर देखा जाए तो पहले ये खबर था कि इन एयरक्राफ्टों में मीडियम रेंज के लिए आर सेवेंटी सेवन सीरीज़ के मिसाइलों का इस्तेमाल किया जाना है। नवंबर 18 2019 में एक सेरेमनी के अंतर्गत Vympel state mechanic building design bureau के तरफ़ से एक अपग्रेडेड प्रोडक्शन फैसिलिटी के भी इनोग्रेशन किया गया था, जहाँ पे बताया गया था कि Sukhoi S U फाइटर एयरक्राफ्टों के लिए एडवांस एयर टू एयर मिसाइलों का निर्माण होगा। हालाँकि दोस्तों, इस platform के नाम का ज़िक्र नहीं किया गया मतलब ये नहीं बताया गया कि सुखोई su-57 के लिए कौन से मिसाइल इस नया फैसिलिटी में तैयार होगा। पर कुछ मीडिया रिपोर्टों में बताया गया कि ये आर सेवेंटी सेवन सीरीज़ के मीडियम रेंज का मिसाइल होगा, जिसे आकार में थोड़ा छोटा किया जाएगा ताकि ये एयरक्राफ्टों में फिट हो सके। हालाँकि दोस्तों, ये माना जा रहा था कि ये जो नया मिसाइल है, ये आर सेवेंटी सेवन के जैसे ही काम करेगा, लेकिन टेस्ट के दरमियान ये आर सेवेंटी सेवन के जैसे काम करने में समर्थ नहीं रहा। रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि नया मिसाइल में चार ग्रिड फिन का इस्तेमाल किया गया है, जो आर सेवेंटी सेवन मिसाइल के जैसे ही सिमिलर है। पर इसमें कुछ अन्य डिफरेंसेस को भी लाया गया था ताकि इसके जो कार्य क्षमता है उसमें इंप्रूवमेंट हो। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि आर सेवेंटी सेवन के जो नया वेरिएंट को साल 2019 में अनवेल किया गया था, उसमें जो रेयर नोजल है उसे भी बड़ा किया गया ताकि इसके थ्रस्ट वेक्टरिंग कैपेबिलिटी सही हो सके। हालाँकि इसमें passive radar homing infrared seeker इस्तेमाल करने का भी बात कहा गया, जो कि आर सेवेंटी सेवन के जैसे ही सिमिलर है। दोस्तों, साल 2020 में एक रिपोर्ट में यह भी खुलासा किया गया कि इन मिसाइलों को सुखोई su-57 से टेस्ट किया जा रहा है। इवन इसे लेकर एक वीडियो जारी करते हुए भी बताया गया कि कैसे Sukhoi S U fifty seven R seventy seven के ये नया वेरिएंट के मिसाइल को कैरी कर रहा है। पर दोस्तों, तब से ही इन मिसाइलों को लेकर कई तरीके के सवाल उठ रहा है, क्योंकि अगर इन मिसाइलों को सुखोई su-57 के लिए डेवलपमेंट किया गया है तो इनके प्रोडक्शन या फिर बड़े मात्रा के डिप्लॉयमेंट से पहले क्यों रशिया की तरफ़ से और एक मिसाइल को लेकर काम किया जा रहा है। दोस्तों आर सेवेंटी सेवन मिसाइल को अगर देखा जाए तो ये एक मीडियम रेंज के air-to-air missile है, जिसे रशिया के एमरैम भी कहा जा सकता है, क्योंकि इसके कार्य क्षमता अमेरिका के एम वन ट्वेंटी एमरैम मिसाइलों के जैसा ही है। आर सेवेंटी सेवन को 1991 में इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन इसके बाद लंबे समय तक इसके ऊपर काम चला और कई बार इन मिसाइलों में अपग्रेडेशन करते हुए मिसाइल के फीचर्स को और कैपेबिलिटीज को भी एनहांस किया गया। दोस्तों आर सेवेंटी सेवन के upgraded version R seventy seven one को साल 2015 में रशियन एयरफोर्स में ऑपरेशनल किया गया और दोस्तों इन मिसाइलों का इस्तेमाल सुखोई 35 एस फाइटर एयरक्राफ्टों में सीरिया के ऊपर भी किया गया था। हालाँकि इन मिसाइलों के सबसे अपग्रेडेड वेरिएंट या फिर कहे तो सबसे लेटेस्ट वेरिएंट को के सेवेंटी सेवन एम के रूप में पहचाना जाता है। दोस्तों के सेवेंटी सेवन एम मिसाइल को नया improved active electronical scan array, radar seeker और नया डुअल पल्स रॉकेट मोटर से लैस किया गया है और इस वजह से ये जो मिसाइल है ये एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलों को भी एंगेज कर सकता है। हालाँकि मिसाइलों के रेंज को ओरिजिनल आर सेवेंटी सेवन मिसाइलों के जैसा ही रखा गया है, मतलब करीबन इसका रेंज 100 माइल के आसपास है और इसी कारण से इन मिसाइलों को लेके ये भी डाउट नहीं होता है कि ये missile Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft के कैपेबिलिटी को एनहांस करेगा। दोस्तों दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो रशिया की तरफ़ से कंटिन्यूअसली अपने Sukhoi S U fifty seven fighter aircraft को मॉडर्नाइज किया जा रहा है और इसके लिए रशिया के द्वारा एयरक्राफ्टों में मॉडर्न हथियारों को लगाया जा रहा है। साल 2021 में रशिया की तरफ़ से यह भी अनाउंस किया गया कि रशिया के द्वारा एयरक्राफ्टों में नया एंटीशिप मिसाइलों को लगाया जाएगा ताकि ये एयरक्राफ्ट मैरीटाइम थ्रेट को भी काउंटर कर सके। दोस्तों Russian Sukhoi S U fifty seven fifth generation के फाइटर एयरक्राफ्ट को अगर देखा जाए तो ये single seated twin engine multi role fighter aircraft है, जिसे air to air air to land maritime टारगेटों को न्यूट्रलाइज करने के लिए रशिया की तरफ़ से डेवलप किया गया है। हालाँकि दोस्तों सुखोई एस यू एयरक्राफ्टों को लेकर रशिया की तरफ़ से अब तक इतना अधिक प्रोडक्शन नहीं किया गया है कि इन एयरक्राफ्टों के सक्सेस या फिर इन एयरक्राफ्टों के परफॉर्मेंस को लेकर कोई पक्का दावा किया जा सके। इसीलिए रशिया की तरफ़ से इन एयरक्राफ्टों को लेकर जिन इन्फॉर्मेशनों को अब तक पब्लिक किया गया है, उन्हीं इन्फॉर्मेशनों के बेस पे ही एयरक्राफ्टों को जांचा जाता है। हालाँकि रशिया की तरफ़ से एयरक्राफ्टों के एक्सपोर्ट वेरिएंट को भी बना के बेचने का इरादा का ज़िक्र किया गया है, लेकिन जब तक इसके एक्सपोर्ट वेरिएंट अन्य देशों तक अवेलेबल नहीं किया जाता, तब तक इन एयरक्राफ्टों के ओरिजिनल कैपेबिलिटी के बारे में सही ढंग से जानना इतना आसान नहीं होगा। दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के ऊपर रशिया की तरफ़ से काम साल 2002 में शुरू हुआ था और एयरक्राफ्टों ने अपना पहला उड़ान साल 2010 में भरा। हालाँकि दोस्तों, स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस ये जो एयरक्राफ्ट है, इसे बनाने के लिए रशिया को आठ साल तो लगा, लेकिन फ़र्स्ट फ़्लाइट से लेके एयरक्राफ्टों को इंट्रोड्यूस करने के लिए रशिया को लंबा इंतज़ार करना पड़ा और साल 2020 में ही रशिया के बेड़े में पहला सुखोई एस के प्रोडक्शन वेरिएंट शामिल हो सका। हालाँकि दोस्तों, जिस पहला प्रोडक्शन वेरिएंट को शामिल करने का बात कहा जाता है, असल में ये पहला प्रोडक्शन वेरिएंट नहीं है, क्योंकि इसके जो पहला एयरक्राफ्ट था, ये साल 2019 के दिसंबर महीने में ही बेड़े में शामिल होने से पहले क्रैश हो गया था। रिपोर्ट के मुताबिक अब रशिया के पास टोटल ऐसे तीन एयरक्राफ्ट है, जबकि रशिया के द्वारा टोटल चार एयरक्राफ्टों का निर्माण किया गया था। हालाँकि कुछ रिपोर्टों में यही बताया जा रहा है कि इसी साल रशिया को दो अन्य एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया गया है। दोस्तों Sukhoi S U fighter aircraft को देखा जाए तो रशिया के दावे के मुताबिक इसमें सुपीरियर स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के साथ साथ super cruiser, super manoeuvrability, advance avionic और टारगेटों को ढूंढ के उसे डिस्ट्रॉय करने के बेहतरीन कैपेबिलिटी है। पर दोस्तों, इसके साथ साथ रशिया का यह भी दावा है कि एयरक्राफ्टों में अभी भी नया जनरेशन के स्टेल्थ इंजनों का इस्तेमाल किया जाना बाकी है। तो इसका सिंपल मतलब यह है कि रशिया की तरफ़ से जिन दावों को किया जा रहा है, आइदर वो बढ़ चढ़ के किए जाने वाला दावा है या फिर रशिया अपग्रेड करने के बाद जिन एयरक्राफ्टों को तैयार करेगा वो और भी अधिक कैपेबिलिटी वाले एयरक्राफ्ट होगा। दोस्तों, एयरक्राफ्टों के अगर फीचर को देखा जाए तो आकार में ये एयरक्राफ्ट काफ़ी बड़ा है और इसका लंबाई करीबन 20.1 मीटर मतलब 65 फीट 11 इंच के आसपास है। एयरक्राफ्ट के विंग स्पैन 14.1 मीटर मतलब 46 फीट 3 इंच के आसपास है, जबकि इसके हाइट 4.6 मीटर मतलब 15 फीट 1 इंच के आसपास है। एयरक्राफ्ट के wing area 78.8 metre square मतलब 848 स्क्वायर फीट के आसपास है। एयरक्राफ्ट के empty weight 18,000 kilogram, gross weight 25,000 kilogram और maximum take off weight 35,000 kilogram के आसपास है। एयरक्राफ्ट के फ्यूल कैरिंग कैपेसिटी करीबन इंटरनली 10,300 किलोग्राम है और एयरक्राफ्ट में फ़िलहाल दो Satan A L forty one F one after burning turbofan engine का इस्तेमाल हुआ है, जिसके dry thrust 88.3 kilonewton, after burning thrust 142.2 kilonewton और इमरजेंसी पावर 147.1 किलोन्यूटन है। एयरक्राफ्ट को लेकर रशिया का दावा है कि ये हाई ऑल्टीट्यूड में मार्क टू मतलब 2135 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ान भर सकता है, जबकि इसके सुपर क्रूजर रफ्तार करीबन मार्क 1.3 मतलब 1400 किलोमीटर पर आवर है। रशिया की तरफ़ से एयरक्राफ्ट को लेकर यह भी दावा है कि यह सुपरसोनिक रफ्तार में 3500 किलोमीटर के रेंज तक ट्रैवल कर सकता है, जबकि दो ड्रॉप टैंक के सहारे ये 4500 किलोमीटर के रेंज तक ट्रैवल करने में सक्षम है, जबकि सुपरसोनिक मोड में इसके रेंज 1500 किलोमीटर है। ये जो एयरक्राफ्ट है, ये 20,000 मीटर या फिर कहते हो 66,000 फीट के ऊंचाई तक जा सकता है और ये प्लस नाइन जी के दबाव झेल सकता है। एयरक्राफ्ट में एक थर्टी मिलीमीटर के G S H three zero one auto cannon का इस्तेमाल किया गया है, जबकि एयरक्राफ्ट में ट्वेल्व हार्ड पॉइंट है, जिनमें सिक्स हार्ड पॉइंट इंटरनली और सिक्स हार्ड पॉइंट एक्सटर्नल है। Aircraft R seventy seven M, R seventy four M two, Izdeliye eight ten air to air मिसाइलों को कैरी कर सकता है, जबकि इसके अलावा K H thirty eight M, K H fifty nine M K two air to surface missile, K H thirty five U, K H thirty one जैसे anti ship missile, K H fifty eight S H K जैसे एंटी रेडिएशन मिसाइल और कई तरीके के 250, 500, 1500 किलोग्राम के गाइडेड अनगाइडेड बॉम्ब को ये कैरी कर सकता है। इसके अलावा बताया ये भी जा रहा है कि ये 500 किलोग्राम के क्लस्टर बॉम्ब और एक्टिव होमिंग बॉम्ब्स को भी कैरी कर सकता है। एवियोनिक्स के रूप में एयरक्राफ्ट में S H one two one multi functional integrated radio electronic system, जिसमें बाइकल राडार का इस्तेमाल किया गया है, जो 400 किलोमीटर रेंज में 60 टारगेटों को ट्रैक और 16 टारगेटों को एंगेज करने का क्षमता रखता है। इसके अलावा एयरक्राफ्ट में फ्रंटल सेक्शन में N zero three six one zero one X band active electronical scan array radar, check section में N zero three six B one zero one X band active electronically integrated angular cover और स्लॉट में N zero three six L one zero one L band array I I F F system का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा L four zero two Himalayas electronic counter measure system है और एयरक्राफ्ट में electro optical targeting system, detectional infrared counter measure, infrared search and tracking system, ultraviolet missile approach warning system, target pod, thermal imaging, low altitude flying and night landing systems का भी इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।